हेलो गाइस वेलकम टू प्रेप की ट्यूट चैनल आईटी जैम 2023 के फॉर्म रिलीज हो चुके हैं तो इनकेस अगर आप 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 आप्लिकेशन फॉर्म अप्लाय कर सकते हो आईटी जैम के लिए जो एक्जाम है वो फैब में आपका हो रहा होगा और इस वीडियो के अ है क्या वो हो चेंज हुआ है ठाइट तो इनी सभी चीजों के बारे में आप पर बात कर सकते हो उगे तो ऑर आप इस वीडियो के साथ तो सबसे पहले बात करते हैं पाटिस्पेटिंग इंसिटूट्स की तो गाइस इसके अंदर 21 इस पाटिस्पेट करते हैं तो मेंली हमारा जो एक्जाम है वह आइटिस के लिए होता है लेकिन सिर्फ आइटी के अंदर ही एडिमिशन नहीं होता है इसके लिए यहां पर है इसके अलावा गाइस कुछ और इंसिटूट भी है जहां पर हम एडिमिशन ले सकते हैं इसके बाद हमारे पास इंडियन इंसिटूटूट और पेट्रॉलियोम एन एनरजी है उसके बाद हमारे पास आईजर पूने आईजर बोबाल है फिर जेन सी एसार है जेन सी एसार में आप कंडेंस मेंटर फिजिक्स में कर सकते हो ठीक है CCMN के थुरू भी हमारे कुछ इंसिट्यूट से हैं जहां पर हमारा एडमिशन होता है जैसे कि हार हमारे एडियाट है और इसके अलावा गैस SLIET और साथ में IAEST के अंदर भी आप एडमिशन ले सकते हो आइटी जैम स्कोर के बेसिस पे जो की CCMN कांसलिंग के अंडर में आंगे तो गैस यह कांसलिंग जैम के रिजल्ट आने के बाद होती है तो आपको इस कांसलिंग के अंदर अलग से पाटिस्पेट करना लेकिन वो बाद की बाते हैं अभी फोकस हमारा सिर्फ जैम एक्जा तो इंपोर्टेंट डेट सरेने वाली हमारी वो क्या क्या है एप्लिकेशन फॉर्म हमारे रिलीज हो चुके है लास्ट डेट क्या है एप्लाइ करने की 11 अक्टूबर को आप लास्ट टाइम आपका फिल करने का उसके बाद गैस जो एड्मिट कार्ड है आपके वो कब आने है उसके बाद जो आपका रिजल्ट आ रहोगा वो 22 मार्च को आ रहा होगा तो गैस यह रहने वाली है कभी-कभी हल्का फुलका उपर नीच हो चाहता है एक-दो दिन उपर नीचे लेकिन हमारी चीज़े जो है ऐसी रह रहे होंगी एक्जाम डेट इस विक्स है एक्जाम किसी दिन हो रहा होगा ठीक आपका second Sunday जो होता है February में तब यह आपका एक्जाम होता है लेकिए एड्मिट कार्ड यह होगी तो एक-दो दिन उपर नहीं चाह सकता है result एक-दो दिन उपर हो सकता है ठीक है लेकिन maximum time बिलकुल time पर होता है जैसे schedule आता है उसी के recording के चलते है इसके बाद बात करें हम test schedule की तो गाइस जो test schedule है आपको पता ही होगा अगर आप प्रिपर कर रहे हो तो सुबह एक्जाम होने वाले हों chemistry, geology और mathematics को होने वाले है और जो हमारा physics का exam है ठीक है वो होने वाले है डाई से साड़े पांच ठीक है तो आपका evening में exam हो रहा हो और साथ है biotechnology, economics और mathematical statistics का भी इससी time पर हो रहा होगा अब गाइस बात करें हम आगे की तो गाइस next चीज़ है यहाँ पर application fee की बात करें तो जो female candidates हैं उनके लिए एक paper के लिए रहने वाली है 900 और साथ में 1250 और जो males हैं उनके लिए यह वाली 1800 और 1500 लेकिन जो SC ST category से बिलोंग करते हैं उनके लिए सेम यह फीज रहने वाली 900 और 1250 अगर आप one paper चूज करते हो तो आपके 900 टू पेपर चूज करोगे यानिके 1250 गैस दर टू पेपर क्या चीज़ है इनके इसकिसे को नहीं पता आप दो exam के लिए भी फिल कर स ठीक है तो आप ऐसे यहां पर appear हो सकते हो तो let's say आप physics के student हो तो आप maths का साथ में combo बना सकते हो या फिर chemistry का combo बना सकते हो अगर आप देना चाहो लेकिन मैं को हो कि आप एक के उपर focus रखना वह जादा बट है ठीक है दो में जाओगे थोड़ी दिक्कते हो सकती है तो fix कर ल नहीं जादा बेटर है तो अब गैस बात करें हम आगी की तो गैस ही होगी एक बार फीस बरने की तो लेकिन क्या हम बाद में कुछ changes करा सकते है लेकिन अभी physics डाल जाल लेकिन दो मेने के बाद मेरा मन कर रहा है कि मैं maths लूँ क्या ऐसा possible है तो गैस ऐसा possible है आप change करा सकते ह तो 31 October last date थी ऐसा करने की मैं आपर mention करना बूल गया हूं तो आई आप आप इस ब्राउचर से confirm कर सकते हो लेकिन अक्टूबर तक आप change करा सकते हो तो गैस यह यह आपर सारा फीस लिखा हुआ है कि आप अगर चेंज करा तो आपको कितना पे करना होगा लेट से कि आपने ए चेंज कराने करने कि आप और इसे जो अधर साथ में 1060 के लिख ऑपर वाली और अगर जो बागी के रहें एनकी जो मेल से जर्नल केटेगरी से भाइट तो उनकी अगर हम बात करें यहां पर तो हमारे पास यहां पर क्या रहेगा वन पेपर अगर हमने फिल किया है और वो य प्लीज इस इसका ध्यान रखना इस है भी चार्ज से आपको बचना है तो अब गयाज आगे की बात करें और अगर ऐसी आप गया एड भी करा सकते हैं चेंज कराने की बात आप एड भी करा सकते हैं तो एडिशन की जो फीसा हो कितने 350 और 750 है तो यह हमारे पास यहां पर रहन होंगे यहां कि 50 marks का हमारा section A रहने वाला है कोई भी changes यहां पर नहीं दिये गए है section B की बात करें तो हमारे पास यहां पर 10 questions आएंगे MSQ 20 marks का portion रहने वाला है तो वही चीज है इसके अंदर हमारी negative marking होगी इसके अंदर हमारी कोई भी negative marking नहीं होगी यहां पर marking negative कितनी होगी 2 by 3 यानि कि अगर आपका a question another होता है तो इसके ऊपर 2 by 3 marks आपके deduct हो रहे होगा यानरे कि point 66 सापके deduct हो जाएंगी ऐसी section C के अंदर Peru कितने questions आएंगे 20 questions आएंगे 10 questions आएंगे 10 questions आएंगे और 10 questions आएंगे 20 marks के तो यह आपका क्या है section C का है और इसके अंदर है आपकी OUR यहाँ पर सारी डिटेल लिखी गही है अगर आपको लटसे कुछ रीड करने तो पॉस करके आप यहां से कर सकते हो मैं साइड हो चुका हूं तो आपने देख लिया हो अगर आपको देखना था तो अभी हम आगे की बात करते हैं अब यह वाला जो पोश्चन है वह सिर्फ आई टीजम फिजिक्स वालों के लिए है तो अब यहां पर क्या है एलिजबिटी की मैं यहां पर बात करने वालों गयाइस देखो सबसे परतों मैं एक बात बता दूँ कि अगर आप से आईटीजम फिजिक्स ले रहे हो तो उसके अंदर काफी सारी कोर्से नहां पर आप अलग अलग तरह से तो उनीकी एलिजबिटी यहां पर अलग अलग है तो आपको भी यहां पर one by one में सारी चीज़े यहां पर बताने वाला हूं जैसे अगर हम बात करें MSC physics जो most of the students prefer करते हैं तो अगर हम MSC physics की बात करें तो guys यहां पर different institute हैं सारे के सारे ठीक है जैसे IIT गांधी नगर की guys कोई कोई भी restriction नहीं है eligibility के ओपर आप कुछ भी कर सकते हो कोई दिक्कत की बात यहां पर ठीक है बस आपको एक्जाम तो कर रहा है और उसके लिए आपने पहले पढ़ा होना चाहिए यहां पर वैसे कोई restriction उन्होंने अपनी तरफ से नहीं डाल लिए लेकिन अगर हम बात करें बाक पर रखनी पड़ता बस आपके पास बीटेक की डिगरी उनी चाहिए पर साथ में आपको एक्जाम करेक करना है इसके लावा अगर आपके पास बीएस्सी डिगरी या फिर बीएस्सी डिगरी है तो उसके लिए क्या condition है आपके पास physics होनी चाहिए दो साल के लिए आने की 4 semester जिनका semester system है guys 4 semester में होनी चाहिए और अगर आपका yearly system है तो 2 साल आपकी physics यहाँ पर होनी चाहिए कम से कम उसके बाद आपके पास क्या है mathematics mathematics में guys आपने at least 2 semester में maths पढ़ियो या फिर 1 year में आपने maths पढ़ियो इतना compulsory है math और physics यह MSC physical condition है बाकी की IITs के लिए सिर्फ गांधी joint MSC PhD in physics तो guys यहाँ पर हम बात करें joint MSC PhD की तो guys हमारे पास यहाँ पर भी engineering student के लिए कोई भी restriction नहीं है लेकिन अगर हम बात करें basic students की तो guys 2 years या फिर 4 semester में हमारे पास physics होनी चीए और maths होनी चीए हमारे पास 1 year या फिर 2 semester में यारे कि same condition जो उपर थी वो यहाँ पर भी हमार नेश्वर में है guys इसके बाद guys IIT खड़कपूर की बात करें तो उसके अंदर भी same चीज हमारे पास 4 physics होने चीए या equivalent subject होने चीए उसके साथ में हमारे पास 2 mathematics होने चीए और equivalent subject in the bachelor degree ठीक है तो हमारे पास 4 physics और 2 math होनी चीए IIT खड़कपूर के लिए भी अब guys एक चीज मै क्या कर सकते हो mail कर सकते हो ठीक है organizing institute को तो महां से आपको पता चल जाएगा कि आपकी उस course के वज़े से eligibility है या फिर नहीं है तो कभी कभी क्या होती है समय confusion होती है कि subject consider किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा तो अगर आपको let's say को confusion है तो आप directly mail कर सकते हो ठीक है mail official website मिल जाएगी वहाँ पर आप जाओगे और वहाँ पर आप उनको mail करके confirm कर सकते हो वहाँ से mail का reply आ जाता है ठीक है आपको mail का reply वहाँ से मिल जागा तो आप उस case के अंदर mail कर सकते हो और अपनी eligibility को check कर सकते हो कोई दिक्कत की बात नहीं है अब बात करें हम आगी की next है क क्या MSc PhD dual degree in physics अगर हम इस course की बात करें तो यह जो course है यह आई टी कानपूर ओफर करती है और इसके अंदर भी बीटेक के लिए कोई restriction नहीं है physics वालों के लिए same restriction है चार semester में physics और दो semester में maths ठीक है ऐसे हम बात करें MSc applied geophysics की तो यहाँ पर physics और mathematics for two years होनी चाहिए तो पर ज्यान देना ठीक है तो यह महार पास यहाँ पर टे रखा है ठीक है mathematics और mathematical physics है इसके उपर भी जान देना तो जैसे physics उन्होंने mathematical physics भी पढ़ी होगी तो यहाँ पर वो count होगी लेकिन जो ऊपर वाली condition थे ना उसके अंदर मैट्स की कोर्स होने चीज़ है mathematical physics अलग है और at least one of them as a subject for three years और इन में से एक सब्जेक्ट तीनों साल हमारा होना चीए physics और chemistry फिजिक्स और maths में से किसके लिए अप्लाइट जियो फिजिक्स से लिए जो IIT Bombay offer करता है उसके बाद क्या है joint MSC PhD in medical physics तो क्या है जो कोर्स है वो IIT खड़कपूर offer करती है तो इसके major होना चीए हमारा हमाँ पर तो यह हमारी condition है IIT खड़कपूर के लिए 11-12 की यहां पर भी कोई restriction नहीं है अब इसके बाद बात करें next course की जो कि क्या हमारे पास MSC astronomy है जो IIT indoor admission लिती है तो इसके अंदर अगर हम बात करें तो यहां पर क्या दे रखा हमें bachelor of science दे रखा in physics mathematics statistics electronics computer science और bachelor of engineering technology in any branch and courses in physics for at least 6 credit तो गया हमारे पास क्या होने चीए physics के होने चीए उसके अंदर और क्या हमारे पास इसके आपकी कोई भी हो दो physics होने चीए दो मैट्स होने चीए यह नि दो समेस्टर मैट्स दो समेस्टर में physics IIT indoor MSC astronomy इसके बाद बात करें joint MSC PhD in atmosphere and ocean sciences तो गैस यह अगेन आपको यहाँ पर यह कोर्स करा रहा होगा तो यहाँ पर क्या होगा देखो mathematics and physics with any one of these subject अमंग chemistry, computer science, computer application, geology and city तो यहाँ पर इसके eligibility हमारी यह है तो I hope कि यह चीज़ है clear होंगी और इसके लावा गाईस दो courses और बचे हैं जो कि हमारे एक geophysics का जो IIT खड़कपूर के अंदर admission condition होते हैं तो इसके लिए भी आपर condition दे रखी है यह कि आपके पास geology होना चाहिए four six semester और three years to physics subject to mathematics subject और उसके बाद जो second है तो guys यहाँ पर इन में से कोई सी एक होनी चाहिए तो इन में से हमारा कोई भी point satisfy करना चाहिए तो एक point है geology वहला दूसरा point क्या है physics subject four six semester और three years तो six semester हमारी physics होने चीए और maths हमारी दो subject में होने चीए तो यह हमारी condition है IIT खड़तपूर के लिए geophysics के लिए तो इन चीज़ों के ओपर ध्यान देना कि क्या-क्या दे रखा है ताकि आपको बाद में इकतना रहीं कभी क्या होता कि हम target तो बना लें इतनों सीज़का लेकिन हमार इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीज अपनी eligibility के ओपर थोड़ा द्यान देना ताकि आपको future में चीज़े ना फेस करनी पड़ रही है अब आगे की बात देखो कुछ courses ऐसे भी हैं जहां पर हमें physics तीनों साल ही चीज़े थी यानिकि 6 semester में physics और 2 semester में maths ठीक है कुछ जगा पर बोला गया था जैसे IIT खड़तपूर में बोला गया है तो हमारे पास normal MSC करनी है तो चार semester में physics 2 semester maths engineering कर रहे हो तो कुछ भी फरक नहीं पड़ता तो मारे पास कोई subject हो बस आपको exam निकाल ठीक है कोई eligibility हो तो अगर आपने physics 3 semester पड़ी है तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं है ठीक है तो भी move करते है next के उपर तो guys यहाँ पर last 2 courses आ चुके है इनको भी देख लेते हैं तो guys यह वाला जो course है क्या है MSC PhD dual degree in energy तो यह आपको IIT Bombay offer कर रहा two years और four semester तो two year के लिए आपके पास क्या होना चाहिए mathematics, chemistry यह फिर physics होना चाहिए and any one of the remaining two subjects for at least one or two semester याने की इन तीनों subject में से guys एक subject आपका दो साल होना चाहिए याने की 4 semester और जो बाकी के दो subject बच गए उनमें से एक subject आपका एक year यह फिर two semester में होना चाहिए तो यहाँ आ के अंदर भी आपको क्या मिल रहा होगा biology, biotechnology, chemistry, mathematics and physics for two years for four semester and any one of the other four subjects for at least one year तो याने कि यहाँ पर भी आपके लिए same चीज रहेगी अगर आपके पास 4 semester में physics है और 2 semester mathematics है तो आप इस course के अंदर भी admission ले सकते हो कोई दिकत की बात नहीं है तो guys यह वो सारे courses थे जिसके अब guys बात करेंगे हम आगे की और guys यहाँ पर 11-12 की restriction है कि आपके पास 11-12 के अंदर mathematics होनी चीए तो यहाँ पर 11-12 की restriction हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलिए तो guys अभी हमारे पास दो courses और बचे है MSC Tech Applied Geophysics in IIT ISM यानि के धनबाद वाले की बात हो रहे हैं आपर तो BSC ह यहाँ पर physics आपको 3 साल चीए यहाँ यानि की 6 समेस्टर में होनी चीए maths आपके यहाँ पर 12 क्रेडिट की होनी चीए फिर 1-year में आपके पास maths होनी चीए यानि की 2 समेस्टर के अंदर उसके बाद क्या हमारे पास and any one of the subject among chemistry, electronics, statistics, geology and computer science with the 12th credit और 1-year तो guys आपके पास physics होनी चीए आपके पास maths होनी चीए और साथ हमें chemistry, electronics, statistics में से कोई एक course होना चीए एक साल के लिए यह eligibility है इसके लिए उसके बाद हम बात करें MS physics की जो IIT जम्मों ओफर कर रहा है तो इसकी eligibility जो है वो क्या है B.Sc, B.S. student के लिए हमारे पास क्या है physics 2 years and mathematics for at least one year उसके बाद गाइस के उपर भी restriction लगाई गई है तो इस course के लिए सिर्फ B.Tech लिए restriction है इसके लावा कई और restriction B.Tech वालों के लिए नहीं है तो I hope यह eligibility सबको समझ में आई होगी अब गैस इसके बाद अगर कोई student MSC physical paper करना चाह रहा है तो गैस एक नया batch start हो रहा है 12 September से और अगर आपको इस batch की जादे information चाहिए तो यहाँ पर आपको एक वीडियो का link मिल जाएगा आप उस वीडियो को जा करके complete information पासकते हो इस batch की पहल सब्तमबर से हमारी जो classes है वो इस batch की start होने वाली है और guys 10% off आपको यहाँ पर मिल रहा है 15 September तक उसके बाद यह offer नहीं रहेगा तो in case अगर आप interested हो तो आप इसके अंदर enroll करके अपने preparation को start कर सकते हो और guys इसके अंदर आपको सिर्फ यह complete course नहीं मिल रहा साथ में आपको revision course मिलेगा साथ में test series मिलेगी assignments ही मिलेंगे तो आपको यहाँ पर complete package मिलने वाला है तो अगर आप interested हो इस course को join कर सकते हो और guys जो इसकी fees रहने वाल करने में interested हो जो कि आपका में या फिर जून या फिर जुलाई के अंदर और आपको next year depend करता है कि postpone होता है कि नहीं होता है जैसे इस बार वाला September में conduct हो रहा है भी 9 September को exam है तो postpone आपका भी हो सकता है तो अगर आप वनियर वाले के साथ जाओगे तो आपका वह वाला exam भी cover हो जाएगा जितने भी आपकी MSC entrance exam उनका जो slavers है वो आपका सेम हलका फुलका फरक होता है तो इस subscription के अंदर में आपके सभी exams के preparation हो रहेगी चैसे आपका IT jam हो गया TFR हो गया CUT हो गया तो जितने भी MSC entrance है क्योंकि State University के भी आप दो गये लेट से तो आपके जितने भी MSC entrance ह होते हैं सारे सबका स्लिवस यहां पर आपका cover हो रहा हो एक subscription के अंडर तो अगर आप इंट्रस्टेट हो डिरेक्ली आप वनियर के साथ जा सकते हो अगर आप CUT के पेपर करना चाहरे हो और अगर आपको अपने विश्वास है कि 6 मेने के अंदर हम अच्छे से पढ़के jam न पास डिसकाउंट आपको जस्ति क्या करना है physics 10 code यूज करना है कहां पर यूज करना है आपको डाउनलोड करनी है प्रेपकिट ठीक है आप प्ले स्टोर पर जाओगे प्रेपकिट सर्च करोगे और आपको एप मिल जाएगी या फिर आप वेबसाइट कर सकते हो www.myprepkit.in और महां जाकर क्या आप रजिस्टर कर सकते हो अपने आपको batch के अंदर enroll कर सकते हो इसके बाद गैस अगर आपको अभी भी कोई query है तो आप मेरे को इस WhatsApp नंबर पर contact कर सकते हो 9971029358 या फिर आप मेरे को email भी कर सकते हो contact at the rate myprepkit.in आपको अपनी query का answer मिल जाएगा तो गै अपनी कर दो आपको अपनी।